मम्मी बहुत कैज भूख लग रही है कुछ खाने को दो ना थोड़ी देर और रुप जाओ मैं कुछ ने कुछ खाने के लिए लाऊंगी मम्मी अरे बाबू क्या हो गया तुझे खाना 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 भूख लगी है इससे मैं कहां से खाना लाऊंगी मैंने कुछ दो गिंसे कुछ नहीं खाया है खाना खाना तुझे कुछ नहीं होगा मैं तुम्हारे लिए खाना लाऊंगी तुम सब यही रहो कहीं जाना मत यह जंगल बहुती खतरनाक है मैं खाना लेकर आती हूँ इस जंगल में से मखली के महां कहां से आ रही है जरकर भूड़ती हूँ सर्दार हम कब तक यूही नचानिया का नाच देखते रहेंगे चलो गाँ में चोरी करने चलते हैं हा मालीक सुला है अज गाँ में एक साधी है चलो सुलाचानि लूट कर लाते हैं वहां से अभी नहीं बरात आ जाने दो गाँ में उसके बाद चलेंगे लूट ले तब तक नचानिया नाच वह रहा मचली लेकिन कैसे लाओं वहां तो बहुती खतरनाक डाकू है लेकिन अगर नहीं लाई तो उधर मेरे बच्चे भूख से मर जाएंगे खाना खाना ममी लाने गई है खाना बस ओ खाना लेकर आती ही होगी लगता है अब मैं नहीं बच्च पाऊँगा नहीं यह समत बोल मेरे भाई अगर तुझे कुछ हो गया तो मैं किसके साथ खेलूँगा क्या बात है नचनिया तुने तो घर्दा उला दिया सरदार अब मैं और नहीं नाचूंगी नाचते नाचते मेरी हलग खराब हो गई है अब पेपसी पिलाओ तभी नाचूंगी पेपसी हम यहाँ जंगल में रहते हैं किसी घर या होटल में नहीं कि तुझे फ्रिज से पेपसी निकाल कर दे दूँ चिंता मत करो नचनिया अभी हम साधी में लूतने जाने वाले हैं और मैं वहाँ शिर्फ पेपसी चुराऊंगा वह भी सिर्फ तुम्हारे लिए देख रहा है ये क्या है बंदूग ये सिधा तेरे पिछुआरे में मारूंगा अगर साधी में से पेपसी चुराया तो वहाँ से सिर्फ रूपिया पैसा सोना चाधी चुरा करवाना है समझा समझ गया मालिक अरे पकड़ो पकड़ो वह बिली मेरा मचली लेकर भाग रही है पकड़ो पकड़ो वह बिली सरदार की मचली लेकर भाग गई अबे तू किसे पकड़ने के लिए बोल रहा है चलो तुम दोनों जाओ और मचली लेकर आओ और हाँ, उस बिली को देखते ही गोली मार देना ठीक है माली, चल भूरा कितनी महलत से पकड़ा था उस मचली को और वो बिली लेकर भाग गई मंगरुआ, हम जंगल के काफी अंदर तक आ चुके हैं कहीं सेर भालू हमें ठा गए तो अगर हम मचली लेकर नहीं गए, तो मालिक हमें बहुत मारेंगे तो तरना बंद करो, और उस चुड़नी बिली को धुड़ो मुझे लगता है कि वो उस गुठा के अंदर गई है चलो वहाँ देखते हैं, हाँ चलो देखो ममी हमारे लिए खाना लेकर आ गई ये लो बाबू, मैं खाना लेकर आ गई, अब जल्दी खालो इसे ममी, ये तो अब खाना खाई नहीं रहा बाबू, बाबू, खाना खा लेना बाबू, तुझे भूख लगी थी न देख मैं तेरे लिए मचली लेकर आई हूँ उठला बाबू, क्या हो गया है तुझे, उठला रुख भूरा, वो देख, वहाँ पर है वो बिल्ली, रगता है उसका घर वही है चुपके चुपके बिना वाज किये चल उसके पास ममी बाबू मर तो नहीं गया नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता मैं इसके लिए खाना लाई तो हूँ देखोना ये खाही नहीं रहा है उठना बाबू, खाना खाले सैद अपने देर कर दिया खाना लाने में तुम सब भागने की कोशिस मत करना नहीं तो गोली मार दूँगा मंगरुआ छोड़ देंगे रगता है कि ये बहुत भूखे है इसलिए ये बिल्ली मचली चुरा कर लाई है लेकिन अगर मचली नहीं ले गए तो सरदार हमें नोकरी से निकाल देंगे देखो ये बड़ी उस्तोय हुए बिल्ली के तरफ कुछी सारे कर रही है रुको मैं देखता हूँ उसे अब उठ बिल्ली के बच्चे अरे ये तो मर चुका है मंगरुआ मुझे लगता है कि हमें इस बिल्ली के बच्चे को डाक्टर के पास ले जाना चाहिए हाँ तु ठीक कहा रहा है चली से उठा कर ले चल तुम जिन्ता मत करो बिल्ली डाक्टर तुम्हारे बच्चे को बचा लेगा डाक्टर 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 जल्दी दर्वाजा खोल नहीं तो हम तोर देंगे कौन है बत्तमीज जो इतना चिल्ला रहा है हम डाकू है बे चैन इस बिल्ली के बच्चे का इलाज कर नहीं तो यहीं खरे खरे ठोक दूँगा तुझे नहीं नहीं डाकू बबू उस बिल्ली के बच्चे को अंदर लेकर आओ मैं उसका इलाज करता हूँ उसे यहां सुला दो अरे इसकी हालत तो बहुत खराब है लगता है इस बिल्ली के बच्चे ने कई दिनों से कुछ नहीं खाया तो अब क्या होगा? रुको विटामिन्स का इंजेक्शन लगा कर देखता हूँ सायद ठीक हो जाए तो जल्दी लगा? लगाता हूँ लगाता हूँ